अब हमने इससे पहले जो ऊपर मैंने आपको करवाया मैंने आपको simply यह बताया flux कैसे calculate करने है तो मैंने आपको एक formula याद करवा दिया कि flux calculate करने का तरीका e vector dot ds vector अब flux calculate कर लेना ठीक, अब एक scientist आया जिसका नाम था Gauss Gauss कहते है यार यह तो बड़ा complex है कि पहले e vector लूँ, फिर ds vector लूँ, फिर dot product लूँ मतलब यह तो पूरा फिर vector पे चले गए तो इसने एक बहुत असान तरीका निकाला flux निकालनेगा और वो कहते है कि ऊपर वाले method में e vector dot ds vector में पहले small flux लूँ फिर integration करूँ, फिर total body का flux आएगा वो गहता है ऐसा कुछ भी मत करो Gauss film कहती है कि अगर आप मुझे कोई भी closed body दे दो यह figure जरूरी है closed body अब मैंने पुछा, closed body कैसे? वो क्या होती है? क्या cube ए closed body है? बंद है? हाँ वो बंद है, it's a closed body क्या cuboid closed body है? It is a closed body क्या sphere is a closed body? It is a closed body क्या sheet is a closed body? ना, sheet open है ठीक है? बंद नहीं हुई ना हर तरफ से तो वो closed नहीं है तो कोई भी body बंद हो, shape कोई मर्जी हो, वो कहता है चलेगी cylinder दो, या कोई भी चीज़ बंद करके दे दो तो मैंने पूछा कि कोई भी मतलब shape कोई भी? तो कोई भी, arbitrary टेडी मेडी, कोई भी हाथ कोई भी, वो भी चलेगा तो गॉस यह कहता है कि अगर आप मुझे कोई भी close body दें मालो यह मैंने बंद body करके दे दी वो कहता है, चार्ज इसके अंदर अगर क्यू है, इस body के अंदर कहीं भी charge place कर दे क्यू तो मैंने पुछा, center पे कहता है जहां मर्जी, तुमारी मर्जी कोने में पूट कर दो यह क्यू charge positive अपने अंदर से lines को भाहर निकालेगा electric lines of force, निकालेगा यह दखो तो lines perpendicularly cross भी करेंगी तो इसका कुछ तो flux आएगा तो पहला तरीका flux निकालने का क्या है आप पहले small surface area, ds फिर e vector लो, ds vector लो e ds करो, integrate करो फिर आएगा flux, पहले method से Gauss कहता है कुछ मत करो, बस मुझे यह बताओ कि close body के अंदर कितना charge है, अंदर charge है क्यू? जहां मर्जी पढ़ाओ, उसको epsilon knot से divide कर दो total flux आजाएगा, आपको integration करने की जुरूती नहीं है, कुछ भी मत करो total charge inside a body को epsilon knot से divide कर दो, यह लंबा method भूल जाओगे, बस एक second में answer आएगा, Q upon epsilon knot, तो point समझ में आ रहा है, यह Gauss में shortcut बताया, अब इसके अंदर काफी लोग सोचते है कि Q charge जहां मर्जी रख देख, जहां मर्जी रख दो प्रॉब्लम ही नहीं है, क्योंकि अगर तुम तेड़ा भी यहां भी रखते हो कोने पे तो कोई बात नहीं, Lines तो perpendicularly फिर भी cut करेंगी करेंगी, सेंटर पे रखो जहां मर्जी रखो, Lines तो तो क्रोस करने ही करने है तो टोटल फ्लक्स बाडी का कोई फरक नहीं बढ़ता वो कहां पर पड़ा हुआ है, पस जितना charge है upon epsilon not अब किसी नहीं का सर मेरे पाद तो charge ही नहीं है तो फ्लक्स तेरा 0 ही है, तो तेरा तो फ्लक्स निकाल लेगे हमारे पास कोई मिलाके कितने तरीके है दो, पहला दूसरा क्या यह point clear है यहां तक अब कैसे विश्वास करें कि Gauss ने सही बोला है तो ठीक ही बोला, कॉर्स का पाट है अगर लिखे लाया है तो ठीक ही होगा पर चलो फिर भी बंदा देखना चाहता है कि इसमें सही बोला या गलत बोला, इसके लिए क्या आएगा proof of Gauss theorem अब Gauss theorem का proof क्या है इसको समझते हैं